तो आज आपके लिए लेके आचुका हूँ वीवो वाई स्रीस का एक और नया स्मार्टफॉन वाई 27 और इसकी डिजाइन देख सकते हो भाई साफ कितनी ज़्यादा कमाल की है ये भाई इसके लुक्स और डिजाइन को तो और भी तगड़ा बनाती है और जितनी अच्छी इस इस मुबाईल को और ज़्यादा मज़ेदार बनाने के लिए इसमें डाइनेमिक इफेट का भी सपोर्ट मिल जाता है वाई स्रीज में भी इसके लिए आपको मोवाईल की सेटिंग में आना है यहां पर आपको डायनेमिक इफेक्ट देखने को मिलेगा जैसे यहाँ पर सेक किसी का call आता है तो डिस्पेले पर ऐसी light देखने को मिलेगी जिसको अलग-अलग changes कर सकते हो अलग-अलग colors में देख सकते हो और इसकी size को भी यहां से छोटा बड़ा किया जा सकता है तो आप जब भी किसी का call आएगा तो ऐसी light देखने को मिलती है और same SI आप notification में भी set कर सकत डिस्पेले के उपर है जो इस mobile को और भी तगड़ा बनाएगी अभी picture बाग ही है मेरे दोस्त इस mobile को और भी जदा मज़ेदार बनाने के लिए आपको इसी के अंदर आना है dynamic effect में यहां पर आपको काफे सारे animation मिलते है home screen entering animation after unlock है जब भी इस smartphone को log से unlock करते हो तो simply apps वगेरा फिर आपको apply कर देना है अब मैं आपको करके दिखा देता हूँ जैसे मेरा smartphone lock है और इसको जैसे ही मैं unlock करता हूँ तो कुछ इस तरीके से application वगेरा निकल कर आती है और बेक आने के उपर आपको काफी तगड़े वाले animation मिलने वाले है facial recognition animation जब भी इस smartphone को face lock से unlock करते हो तो पर एसा lock मिलता है लेकिन उसकी जगा पर ये smile set कर सकते हो जो आपके moon को fresh बना कर रखेगी और इसके बाद में आपको bake आने के बाद में charging animation मिलता है इस smartphone को जब भी charge लगाते हो तो आपको कुछ इस तरीके का animation मिलता है लेकिन उसको colorful भी बना सकते हो फिर apply कर देना है और उस इसको भी animation दे सकते हो जैसे कुछ इस तरीके से light on, off होगी तो मैं apply करके दिखा देता हूँ इस smartphone को आप में low करता हूँ तो देख सकते हो कुछ इस तरीके off, कुछ इस तरीके on जो इस mobile को और भी तगड़ा बनाती है वाई वीव वाई स्रीज के अंदर आपको मिलता है Google डाइलर और इसका नुकसान क्या है जब भी किसी को call करके call recording on करते हो तो सामने वाले बन्दे को पता सल जाता है call recording has been start लेकिन इस smartphone में Google डाइलर को हटा सकते हो, automatic call recording भी कर सकते हो, call recording on करोगे तो सामने वाले बन्दे को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि अपने call recording on किये, तो इसके लिए आपको जाना होगा mobile की setting में, फिर apps के ओपर click करना है, यहाँ पर आपको click करने के बाद में नीचे मिलेगा सबसे नीचे, enable alternate phone and contacts, इसके ओपर click करना है, इसको यहाँ से on कर दे अब आप बेजी जग इसमें automatic call recording या call recording on कर सकते हो, अगर automatic call recording on करना चाहते हो, तो इसके अंदर आना है, आपको फिर agree करना है, फिर यहाँ पर 3 बटन के उपर click करना है, अब आपको यहाँ पर call setting देखने को मिलेगी, तो अभी मैंने sim डाल कर नहीं रखा है, तो आप जब भ बाते हो कि फेस्बुक को भी एक साथ में चला सको हो, और वर्सप को भी एक साथ में यूज कर सको हो, दोनों जगा एक साथ में पर online रेकर, तो बिल्कुल कर सकते हो, बस इसके लिए आपको फेस्बुक को open करना है, 3 बटन के उपर click करना है, अब आपको small window का option मिलेगा, इस के उपर click कर देना है, अब आप देख सकते हो, फेस्बुक कुछ इस size में open हो चुकी है, इसकी size को भी छोटा बढ़ा करके कहीं पर भी exist कर सकते हैं, और नीचे की side में आप WhatsApp, Snapchat, कोई भी application यहां से चला सकते हो, तो इस तरीके से आप दो-दो application में एक साथ में online रेक सकते हो, और इसकी size को चोटा बढ़ा करके यहां पर आसानी से chatting हो गयरा भी दोनों application में एक साथ में कर सकते हो, इस mobile में आपको 50MP का main camera मिलता है, और 2MP का depth sensor और 8MP का selfie camera, तो इस mobile के camera में आपको कौन पॉंड से mods मिलते हैं, वो बता देता हूँ, सबसे पहले यहां पर आपको देखने देखने को मिलेंगे, circle, heart, इसके अंदर जब भी photo click करोगे, तो background से जो भी दूप बगएर आरी होती है, उसको कुछ इस तरीके से design में बना देता है, और photo quality, photo quality इसमें आप highest है, zooming quality की बात करें, तो 10 next तक आप इसमें zoom कर सकते हो, तो एक photo click करके देख लेते हैं, तो वही इस आपको video quality मिलती है, जिसमें आप 1080p, 30fps पर highest video record कर सकते हो, अफस्टी के अंदर, और more camera के अंदर आने के बाद में 50MP camera, penroma, document, slow motion, time lapse, pro mode, live photo, यह सारे इसके camera में mods मिल जाते हैं, दोस्तो इस smartphone में आप a block लगा सकते हो, application को hide भी कर सकते हो, वह भी मज़दार तरीके से, एक बा privacy के उपर click करना है, सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा, app log, app hide और app pinning का option है, तो यहाँ पर आपको एक के उपर, किसी के उपर password वगेरा set कर देना है, जो तीनों के अंदर काम आजाएगा, तो मैं यहाँ पर pattern select कर लेता हूँ, तो simply आपको मैं example पर pattern set कर दिया हमने, अगर आप pattern log को भूल जाते हो, तो यहाँ पर in answer का देकर, यहाँ पर forget कर सकते हो pattern को, तो अब setup हो चुका है, अब इसके अंदर आपको इसको on कर देना है, इन दोनों को select करके enable कर देना है, अब जो भी app hide करना चाते हो, जैसे Amazon हो गया है, इसके उपर select कर देना है, और pattern आपने select किया था, वो pattern यहाँ पर लगा देना है, फिर यहाँ पर अगर fingerprint वगरा लगाना चाते हो, इस lock क्यों पर तो लगा सकते हो, ट्रेन ओन करके वाइद देबे cancel कर सकते हो, अब देख सकते हो, जो भी मैंने app hide किये थे, वो यहाँ पर show हो जाएंगे, टू फिंगर से इसकी चीज़ बता देता हूँ, कभी कबार यह आपके life में जुरूर होता है कि friend वगरा mobile लेता है कि यार तेरे mobile में कुछ देर के लिए calling करनी है, तो आप उसको dialer तो on करके दे देते हो, लेकिन डर बना रहता है कि वो बेग आकर अपने mobile में कुछ और use ना कर ले, या फिर app lock लगा सकते हो, app encryption पर, और app pinning का option मिलता है, इसके अंदर जाकर इसको यहां से on कर देना है, फिर ok करना है, ok करने के बाद में यहां पर x for bin before unpinning, इसको भी on कर सकते हो, अगर आपने mobile पर password लगा रखा है, तो इसको भी on करना जरूर है, अब आपका smartphone रेडी है, जो भी application lock कर करके देना चाहते हो, तो वो ही चला पाएगा, जैसे मैं यह dialer lock करके देना चाहता हूँ, तो इसको open किया, 3 बटन पर click किया, इसके icon पर click करके pin कर देना है, अब आप देख सकते हो, यह pin हो चुका है, अगला बंदा bake आने की कोशिस करेगा, तो बिल्कुल भी कैसे भी bake नह बस 13 मिलता है, लेकिन यहां पर अगर left में slide करते हो, तो यह वाला page निकल कर आता है, इसमें अगर आप net वगरा यूज कर रहे हो, तो इसमें गलत photos भी आती है, तो इसको हटाना चाहते हो, और यहां पर देख सकते हो, काफी सारी application मिलती है, जो काम की नहीं हो, उनको तो यह यहां से simply uninstall कर सकते हो, लेकिन दो application ऐसी मिलती है, hot apps and hot games, जिनको यहां से delete नहीं किया जा सकता, तो इनको भी हटाना चाहते हो, और इस page को हटाना चाहते हो, तो बस एक simply home screen पर tap करके रखना है, फिर home setting के अंदर जाना है, और यहां पर आपको मिलेगा google discover, तो इसको disable कर देन है, और hot apps and hot games, उन application को अटाने के लिए, इनको disable कर देना है, अब आप बेका कर देखोगे, वहां से दोनों application hide हो चुकी है, हट चुकी है, और वह वाला page भी यहां से हट चुका है, तो आप mobile को clean UI बना सकते हो, इस mobile में आपको 6GB RAM मिलती है, और 6GB RAM के अंदर 6GB RAM extend भी कर सकते ह यानि total 12GB RAM के ओपर इस mobile को use कर पाओगे, जिससे multitasking वगेरा और चलाने वगेरा में काफी boosting और आसानी मिलेगी, इस mobile की flashlight तो काफी unique लग रही इन दो camera के बीच में, अगर आपको किसी का भी call आता है, तब यह flashlight on होनी चाहिए, और भी मज़ेदार settings बता देता हूँ, अगर आ अच्छा दिखने के लिए एक मज़ेदार setting बताता हूँ, आपको जाना है mobile की setting में, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा shortcut and accessibility, इसके ओपर क्लिक करना है, और face beauty for video call का option मिलता है, तो इसको यहाँ से on कर देना है, अगर आपने कोई दूसरी application डाउनलोर करके रखिए, तो व अब आपको किसी का भी call आता है, तो यह flashlight blink करेगी और इस smartphone को और भी मज़ेदार बनाएगी, इसी तरीके से आपको यहाँ पर मिलता है, इसी के अंदर smart motion, इसमें check to turn on the flashlight, इसको on कर देना है, ओन करने के बाद में, जब भी आप home screen पर रहते हो, और emergency में flashlight on करनी होती है, तो आपको mobile को कुछ इस तरीके से सेक करना है, और आपके smartphone की flashlight on हो जाएगी, तो यहाँ पर आपको उपर से जाकर मीचे यहाँ पर flashlight on करने की जरूरत नहीं है, वो देखेगा तो बहले का वही मज़ा आ गया, और इसी में आपको smart screen on off का option मिलता है, तो इस तरीके से आपको इन क किनों को on कर देना है, on करने के बाद में जब भी डबल टेप हो के तो smartphone लोग हो जाएगा, डबल टेप हो के तो smartphone on हो जाएगा, इस mobile की design तो बड़ी कमाल की है, लेकिन जो यह नीचे तीन बटन देखने को मिलते हैं, अगर आप बेक बटन को right में करना चाहते हो, या इन करना है, अब बेक बटन को right में करना चाहते हो तो इसके उपर किलिक कर दीजिगा, बेक बटन इधर आच चुका है, और बटन को बिलकूल हटाना चाहते हो, तो tension के ऑजटे करना है, अब देख सकते हो नीचे से बिलकूल बटन अच चुके है, लेकिन फिर भी एक line देखन करने को मिलती है अगर इस line को भी हटाना चाहते हो तो हाइड mom धिचर बताता हूं जिसको जानने वाद में आप ऑलोंग या या फिर फोटोस गेरा है और कभी-कबार क्या होता है फ्रेन्ड यार तेरा मोबाइल चाहिए मुझे एक दो गंडे के लिए नोर्मली कॉलिंग करने है या फिर कुछ यूज करना तो आप उसे मना भी नहीं कर सकते है और दे भी नहीं सकते लोग अनलोग करके तो इसके लिए आपको एक मज़ेदार सेटिंग में जाना होगा और इसी तो आपको एक से दो सेकेंड का वेट करना है अब इसके अंदर ओप्सन आएगा कि जिसको मोबाइल देना चाहते हो उसको स्वीच करने के बाद में यहां पर आपका पॉल वगेर आना चाहिए या नहीं तो इसको आप यहां से ओन ओफ कर सकते हो या फिर अदर स्वीच कर दे है अब जिसको भी मोबाइल देना चाहते हो उसको मोबाइल दे सकते हो आपका पूरा का पूरा डेटा हाइड हो चुका है जैसा स्मार्टफोन नया होता है सेम वेसा हो चुका है अब आपको गाईज में करके दिखा देता हूँ एक से दो सेकेंड का यहां पर फिर से वेट करना होगा और देख सकते हो जो भी मेरे स्मार्टफोन में फोटो वगेरा थी वो यहां से हाइड हो जाएगी तो कुछ इस तरीके से आपको एगरी कर देना है अब आप देख सकते हो यहां से फोटो वगेरा सारा डेटा यहां से हाइड हो चुका है और जब भी उससे मोब जहसे कि मैं आपकोएगजाम्पल करके दिखा देता हूं मोबाइल की सेटिंग में जाना होगा फिर सबसे नीचे आना है सिस्टम के उपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मल्टीवल यूजर के उपर जाकर और आपको यहाँ पर रिमूग येश्ट सकते हो यहां पर फोटो वगेरा डेटा वगेरा सारा सब कुछ आ चुका है इस मोबाइल में आप एक एप्लिकेशन को दो-दो यूज कर सकते हो अलग-अलग नंबर से वह कैसे जैसे स्नेप्चेट डूल हो गया फेस्बुक डूल हो गई तो इसको ओन करने के लिए आपको ज कमाल की बात है और इसी तरीके से आप फेस्बुक वगेरा इन सब को डूल कर सकते हो तो पहले वाले एप्लिकेशन में एक से दो सेकेंड टाइम का वेट लगता है अब मैंने जैसे फोन पर फेस्बुक को डूल कर दिया है तो यहां पर देख सकते हो मेरे स्मार्ट फोन में दो-दो फेस्बुक आ चुके यह दो-दो फोन पर आ चुका है इस मोबाइल में अगर आप स्क्रीन रिकोर्डिंग करना चाहते हो तो वो भी उसकी भी क्वालाटी को एक्जेस्ट कर सकते हो जैसे यहां पर रिकोर्ड स्क्रीन का ओप्शन मिलता है इसके उपर टेप करके इमेज क्वालाटी पर जाना है और यहां पर हाई, मीडियम, लो यह सब सेट कर सकते हो और यहीं से आप स्क्रीन रिकोर्डिंग को ओन भी कर सकते हो इस मोबाइल में मज़ेदार तरीके से स्क्रीन शोट भी ले सकते हो नीचे स्ट्रोल डाउन करने पर एसकेप सर का इसमें सेप स्क्रीन शोट मिलता है जिसमें कुछ इन तरीके के सेप में स्क्रीन शोट ले सकते हो जैसे यह वाला हो गया या पिर यह वाला हो गया और इसी तरीके से आपको यहां पर ले सक्रीन शोट मिलता है तो इसमें डूडल स्क्रीन शोट मिलता है जिसमें इतने इतने एरिया की तो हमें पूरी इसकी रिकोर्डिक देखने को मिलेगी दोस्तों अगर आपको इस मोबाल में नोटिफिकेसन या मेसेज वगेरा बहुत सारे आये हुए रहते हैं तो अपन क्या करते हैं गलती से एक साथ नोटिफिकेसन आया है था वो देखना है तो बस एक setting on करके रख लेना, इसके लिए आपको निचे scroll down करना है, manage के उपर click करना है, और फिर यहाँ पर notification history का option मिलेगा, इसके उपर click कर देना है, फिर यहाँ पर इसको on कर देना है, अब आपको बेगा जाना है, अब आप don't worry, यहाँ पर कोई भी message वगरा को clear all करते हो, तो आपको देखना होता है कि कोई सा notification कितनी वज़े आया था, कोई काम का notification तो नहीं, तो आप एक दिन बाद में, दो दिन बाद में कभी भी पता लगा सकते हो, बस नीचे scroll down करके history के उपर click करना है, यहाँ से, history के उपर click करने के बाद में देख सकते हो, यहाँ पर आपको सभ भी application का पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी application का कौन-कौन सा notification कितनी वज़े आया था, तो है ना दोस्तो कमाल की trick से, तो यह थे इस smartphone के कमाल दमाल मज़ेदार hidden features, वीडियो कैसी लगी, comment करके जुरूर बताना, और इस mobile की price है 15,000, जहाँ पर आपको 6128 का storage मिल जाता है, और 6 चाहिए पिलीज चैनल को सब्सक्राइब, जुरूर कटीजीगा, नेक्स वीडियो में मिलते हैं, मज़ेदार में, बाई बाई